Hello students, welcome back to our online classes. बच्चों, हमने अपने सेकंड चैप्टर में जो पिछले वीडियोस में हमने देखा था, हमने ऑर्गन्स, हमारे जो सेंस ऑर्गन्स हैं, फाइव सेंस ऑर्गन्स के बारे में हमने स्टडी करी थी। आज हम उससे आगे की स्टडी करेंगे। तो पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने से जो भी हमारी लेटेस्ट वीडियोज़ होंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको वीडियो आते ही मिल जाएगी। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं हमारा चैप्टर। आज जो बच्चों हम पढ़ेंगे, हम पढ़ेंगे बॉडी सिस्टम्स के बारे में। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, तो आज हम स्टडी करते हैं बॉडी सिस्टम के बारे में। बॉडी सिस्टम होता क्या है? The different organ of our body do not work alone. जो हमारी बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स है वो क्या है, वो अकेले काम नहीं करते हैं। A number of organ inside our body are connected together. हमारी बॉडी के अंदर जो ऑर्गन्स है वो क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड है, और कनेक्टेड होने के बाद ही वो क्या करते हैं बच्चों, जो ऑर्गन्स है वो फंक्शन कर पाते हैं। There are eight important system in our body. हमारी बॉडी में चार इंपॉर्टेंट सिस्टम होते हैं, सॉरी आठ इंपॉर्टेंट सिस्टम होते हैं। कौन कौन से, उन सभी चीज़ों की स्टडी हम वन बाय वन करके अपने टॉपिक्स में डिस्कस करेंगे। आज हम ओनली फोर करेंगे एंड जो फोर है वो अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज जो हम फोर करेंगे उसकी स्टडी करते हैं। तो बच्चों हमारा जो फर्स्ट है, फर्स्ट आप देखेंगे हमारा फर्स्ट जो सिस्टम है वो है स्केलेटन सिस्टम। स्केलेटन सिस्टम क्या होता है बच्चों, आपको फर्स्ट टॉपिक दिख रहा होगा, इसकी हिंदी मीनिंग मैंने लिख रखी है काल तंत्र, कंकाल तंत्र। ओके, तो स्केलेटन सिस्टम क्या होता है, जैसा कि आप सब स्टार्टिंग से पढ़ते आ रहे होंगे, हमारी जो बॉडी है, हमारी बॉडी में टोटल नंबर ऑफ जो बोन्स होते हैं वो कितने होते हैं बच्चों, 206। ओके, आपके स्क्रीन पर भी दिख रहा होगा। The skeleton system of an adult person is made up of 206 bones. एक जो एडल्ट पर्सन होता है उसमें 206 बोन्स होते हैं। These bones from the framework of our body, हमारी बॉडी में ये क्या करता है, हमारी बॉडी को एक शेप देता है, एक ढांचा देता है। This bony framework is called skeleton. इसी को हम क्या बोलते हैं बच्चों, स्केलेटन बोलते हैं। अभी हम आगे इसके डायग्राम भी देखेंगे। Okay, skeleton give a shape, हमें स्केलेटन क्या देता है, शेप देता है एंड सपोर्ट देता है। किसको, हमारी बॉडी को क्या करने के लिए, स्टैंड करने के लिए, खड़े होने के लिए, बैठने के लिए, चलने के लिए, हमें मूव्स करने के लिए, एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, इन सभी चीज़ों के लिए बच्चों स्केलेटन का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बोन्स का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। It also protect soft inner body parts from the getting injured. और आप देखेंगे जो बोन्स है वो क्या करती है, वो हमें हमारे बहुत सारे ऐसे ऑर्गन्स है जिसको वो प्रोटेक्ट करती है। जैसे कि आप एक एग्जांपल हार्ट का ले सकते हैं। हार्ट क्या है, लंग्स के अंदर है, तो क्या है हार्ट, वो बोन्स जो हार्ट जो लंग्स है लंग्स ने हार्ट को क्या कर रखा है बच्चों? प्रोटेक्ट कर रखा है। तो ऐसे ही आप और भी पार्ट्स देख सकते हैं जो हमारे अदर जो ऑर्गन्स है उनको बोन्स ने प्रोटेक्ट कर रखा है। बच्चों हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है muscular system. Okay, muscular system इसको भी हम थोड़ा सा रीड कर लेते हैं। Our muscular system is made up of more than 600 muscles. जैसे हमने अभी स्टडी करा स्केलेटन में 206 बोन्स होते हैं, वैसे ही जो मस्कुलर सिस्टम है इसमें 600 के अप्रॉक्स जो होते हैं मसल्स होते हैं। Muscles are attach to bones, जो मसल्स होते हैं वो बोन्स से अटैच्ड होते हैं। Okay, they help the bones to move, और ये बोन्स को हेल्प करते हैं मूव्स करने में। जो जॉइंट होते हैं ना हमारे, जहाँ पर जैसे हम हैंड है तो जॉइंट की वजह से हम अपने हैंड को क्या कर पाते हैं, उसे टर्न कर पाते हैं, मोड़ पाते हैं, उसको मूव्स कर पाते हैं। Every moment of our body is controlled by muscles. हमारी बॉडी के जितने भी मूवमेंट्स होते हैं उन सबको कौन कंट्रोल करता है? मसल्स कंट्रोल करता है। Okay, the more we exercise, और हम अपनी मसल्स को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए क्या करते हैं बच्चों? एक्सरसाइज करते हैं। ओके, एक्सरसाइज करके हमारी जो क्या है मसल्स है, मसल्स को हम क्या कर रख-, करके रख सकते हैं, स्ट्रॉन्ग बना के रख सकते हैं। ओके, अब देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया था ना, ये जो फर्स्ट वाला डायग्राम है बच्चों आपका, ये है स्केलेटन सिस्टम। ओके, ये कौन सा सिस्टम है बच्चों? स्केलेटन सिस्टम। स्केलेटन सिस्टम में आप देखेंगे स्कल है, बोन्स इन आर्म्स है, आर्म्स के अंदर जो हमारे हाथ होते हैं उसमें कैसे बोन्स होते हैं, जो रिब्स होती है, मैंने बताया था रिब्स के अंदर हार्ट होता है, बोन्स इन अदर हैंड है, ऐसे ही बोन्स इन फिट है, बोन्स इन लेग्स है। तो ये जो हमारा पूरा सिस्टम होता है इसे हम कहते हैं स्केलेटन सिस्टम। इसके बाद जो हमने दूसरा वाला टॉपिक स्टडी करा था मस्कुलर सिस्टम, कौन सा? मस्कुलर सिस्टम। तो ये वाला जो पार्ट है हमारा ये है मस्कुलर सिस्टम। देख रहे हैं बोन्स से सारे मसल्स जो है अटैच्ड है, और इसी की वजह से हम क्या कर पाते हैं, हम मूव करने में ये जो हमारे मसल्स है वो हमें हेल्प कर पाती है। ओके, हमारा जो बच्चों नेक्स्ट टॉपिक होगा वो है नर्व सिस्टम। नर्व सिस्टम क्या होता है इसकी भी हम स्टडी करते हैं। The nerve system consist of brain. इसमें कौन-कौन सी चीज़ें इंक्लूडेड होती है? पहला है बच्चों ब्रेन, क्या है? Brain. Second spinal cord, third nerves. The brain is control centre of body. जो ब्रेन होता है बच्चों वो हमारी बॉडी का कंट्रोल सिस्टम होता है। कौन सा सिस्टम होता है? कंट्रोल। हमारी पूरी बॉडी को जो कंट्रोल करने का काम करता है वो हमारा ब्रेन करता है। It control all our the actions. जितने भी एक्शंस हम करते हैं, जो भी चीज़ हम करते हैं, like seeing, hearing, walking, learning, जो भी चीज़ हम करते हैं, सबको कौन कंट्रोल करता है? हमारा brain. Okay, the spinal cord and the nerves help the brain to do this. और जो स्पाइनल कॉर्ड और नर्व्स है वो ब्रेन की क्या करते हैं? ये सारे काम करने में हेल्प करते हैं। इसके बाद जो बच्चों हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम। आज हम डाइजेस्टिव सिस्टम तक ही पढ़ेंगे, इसके बाद वाले और जो है उसे हम अपनी अगली वीडियो में कंडक्ट करेंगे। डाइजेस्टिव सिस्टम, ये बच्चों जो भी हम खाते पीते हैं, जो भी हम फूड क्या करते हैं, ईट करते हैं, what ever we are eating, उन सबको जो डाइजेशन करने का काम करता है वो डाइजेस्टिव सिस्टम करता है। जैसे कि आप देख रहे होंगे कि हम जो भी चीज़ें खाते हैं, we eat digestive, digestion is food simplest form. जो डाइजेशन है वो क्या करता है, उस फूड को सिंपलेस्ट फॉर्म में छोटे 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 पार्ट्स में टर्न करता है, तोड़ता है। इसके अंदर क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड होती है? इसके अंदर माउथ है, फूड पाइप है, स्टमक है, स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, एंस है। ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड होती है डाइजेस्टिव सिस्टम में। ये पूरा प्रोसेस जैसे माउथ के थ्रू जो फूड है, फूड पाइप के होते हुए वो स्टमक में जाता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में, ऐसे ही इसका पूरा जो सिस्टम होता है वो काम करता है। और जितने हमारी बॉडी को न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं उस फूड में से, उतने न्यूट्रिशन ये एब्जॉर्ब करके बाकी ये जो एक्सट्रैक्ट कर देता है, निकाल देता है। ओके, आप देख सकते हैं कुछ डायग्राम जो हमने अभी स्टडी करा है। कौन कौन से डायग्राम हमने स्टडी करे थे बच्चों? पहला नर्व सिस्टम, नर्व सिस्टम में हमने पढ़ा था ब्रेन है, स्पाइनल कॉर्ड है और नर्व्स है। ये दोनों क्या करते हैं, हेल्प करते हैं ब्रेन को काम करने में। इसके बाद हमने पढ़ा था डाइजेस्टिव सिस्टम, माउथ के थ्रू खाना फूड पाइप के थ्रू होते हुए स्टमक में जाता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन, फिर लार्ज इंटेस्टाइन, और जो बचता है वो एक्सट्रैक्ट हो जाता है, बाहर निकल जाता है। ओके, तो आज आपने स्टडी करा पार्ट्स ऑफ बॉडी सिस्टम के बारे में। इसमें हमने आज स्टडी करा skeleton system, muscular system, nerve system and digestive system. आपका जो होमवर्क है बच्चों, इन चारों सिस्टम में से आप किसी भी एक सिस्टम का, चाहे डाइजेस्टिव सिस्टम हो, चाहे वो नर्व सिस्टम हो, किसी भी एक सिस्टम का आपको डायग्राम अपने नोटबुक में ड्रॉ करना है और उनके जो भी पार्ट्स हैं उनके नेम राइट डाउन करके आपको उसकी पिक्चर क्लिक करके व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड करनी है। Thank you for watching this video.